Good morning friends, welcome to today's lecture of pressure variation with altitude. Friends, आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम ये देखेंगे कि जो हमारा प्रेशर है, मीन्स हम सबको पता है कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमारा होता है, बट ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो हमारे ऊपर लगता है ये बेसिकली अगर हम ऊपर की तरफ मूव करते हैं, मीन्स अगर हम हाइट की तरफ मूव करते हैं तो ये प्रेशर किस तरीके से हमारा डिक्रीज होता है। आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम उससे रिलेटेड फॉर्मूला और कैलकुलेशंस देखेंगे। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स से शेयर कीजिए। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं Pressure Variation with Altitude. तो फ्रेंड्स, एक्चुअली एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता क्या है? अर्थ के सरफेस पे लगने वाला एयर का प्रेशर, ये बेसिकली होता है मेरा एटमॉस्फेरिक प्रेशर। सो फ्रेंड्स, एक छोटे से एग्जांपल में से मैं आपको समझाता हूँ। जैसे जैसे हम अर्थ के सरफेस से ऊपर की तरफ मूव करते जाएंगे, जो मेरा टॉपिक है Pressure Variation with Altitude, जैसे जैसे हम अर्थ के सरफेस से ऊपर की तरफ मूव करते जाएंगे, ऑब्वियस है कि मेरे ऊपर जो एयर के मॉलिक्यूल्स बचेंगे वो मेरे डिक्रीज होते चले जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहां से ये चीज तो क्लियर हो रही है कि जब एयर के मॉलिक्यूल्स मेरे डिक्रीज करेंगे तो मेरे ऊपर लगने वाला प्रेशर भी डिक्रीज होता चला जाएगा। फ्रेंड्स, दोबारा रिपीट करता हूं, जैसे जैसे हम अर्थ के सरफेस से मूव होते चले जाएं, ऊपर की तरफ मूव करेंगे, तो जो एयर के मॉलिक्यूल्स हैं जो मेरे ऊपर मीन्स प्रेशर बना रहे हैं वो मेरे डिक्रीज होते चले जाएंगे। तो ऑब्वियस है कि मेरे ऊपर लगने वाला जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा वो प्रेशर फ्रेंड्स मेरा डिक्रीज होता चला जाएगा। फ्रेंड्स, इस डायग्राम को आप कायदे से देखिए तो यहाँ पे ये दिखाया गया है कि सी लेवल से आपका एलिवेशन कितना है, ये zero metre, two thousand five hundred metre, ये एलिवेशन आपका इंक्रीज हो रहा है और ये आपका प्रेशर का ग्राफ है। तो फ्रेंड्स, इस ग्राफ से आप देखेंगे जैसे जैसे आपका elevation above sea level, friends जैसे जैसे आपका एलिवेशन इंक्रीज होता चला जा रहा है, ये जो प्रेशर है आपका, ये प्रेशर आपका डिक्रीज होता चला जा रहा है। सो फ्रेंड्स, ये ग्राफ क्लियरली ये स्टेट करता है कि जैसे जैसे हम हमारा Altitude बढ़ता चला जाएगा वैसे वैसे हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो हमारा डिक्रीज होता चला जाएगा। अब फ्रेंड्स, इसका एक छोटा सा एग्जांपल ये भी है कि आपने देखा होगा जब भी, भी हम ऊपर कहीं मतलब पहाड़ियों में हम ट्रैकिंग वैकिंग करते हैं या फिर चढ़ाई करते हैं तो वहां पे हमें सांस लेने में कई बार प्रॉब्लम फेल हो, फेस होती है। फ्रेंड्स, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अगर हमें हमारे लंग्स को नॉर्मल ब्रीथ करना है तो फ्रेंड्स जो प्रेशर है वो बाहर की तरफ हायर होना चाहिए हमारी बॉडी से, बट होता क्या है हायर एल्टीट्यूड्स में एयर का जो बाहर जो प्रेशर होता है वो ड्रॉप होने लग जाता है, जिसकी वजह से हमारी लंग्स को काफी प्रॉब्लम होती है बाहर से एयर को सक करके अंदर लेने के लिए। इस वजह से हमें ब्रीथिंग में प्रॉब्लम फेस होती है। फ्रेंड्स, दोबारा रिपीट करता हूँ, इन जनरली बाहर का जो एयर का प्रेशर होता है वो ज्यादा होता है हमारी बॉडी से। बट होता क्या, जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ मूव करते हैं तो बाहर की तरफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेरा कम होने लग जाता है। तो बाहर से एयर को पुल करके अंदर लंग्स में लेने के लिए मेरे को काफ़ी ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है, जिसकी वजह से मेरे को काफ़ी ज़्यादा मीन्स अजीब सा फील होता है जब मैं हायर जोन्स पे जाता हूँ। इवन प्रॉब्लम भी होती है सांस लेने में। सो फ्रेंड्स, हमेशा याद रखिएगा, कभी भी आप अर्थ के लेवल से ऊपर की तरफ मूव करते हैं तो जितना आप ऊपर की तरफ मूव करेंगे उतना ही आपके ऊपर लगने वाला प्रेशर आपका डिक्रीज होता चला जाएगा। नाउ फ्रेंड्स, हम बात करते हैं कि वो जो प्रेशर डिक्रीज होगा उसकी कैलकुलेशन किस तरीके से की जाती है और कौन से फॉर्मूले का हम बेसिकली यूज करते हैं। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं pressure calculation at a particular height की। So friends, pressure at a particular height Z is equal to P, that is atmospheric pressure at sea level, unit is ATM, into exponential of minus m. M is basically the molecular weight of the gas, kg per mole, into g, acceleration due to gravity, into z, altitude above the sea level in meters, R, universal gas constant, unit is Newton meter per mole Kelvin, and T is basically the temperature in Kelvin. So friends, this is the basic formula that is basically used to calculate the pressure at a particular elevation from the sea level or a particular height above the earth level. So friends, इस फॉर्मूले को अच्छे से याद कीजिएगा बिकॉज ये फॉर्मूला आपको रिपीटेटिव याद यूज में आता रहेगा। नाउ फ्रेंड्स, एक एग्जांपल से देखते हैं कि हम इस फॉर्मूले को कैसे यूज करते हैं। नाउ फ्रेंड्स, हम बात करते हैं प्रेशर कैलकुलेशन के एग्जाम्पल की। फ्रेंड्स, एक्चुअली ये फॉर्मूला जानना क्यों जरूरी है वो मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली अर्थ में अलग-अलग जोन्स जो हैं, मीन्स अलग-अलग स्टेट्स आप समझ लीजिए, हर एक जगह का सी लेवल से एलिवेशन अलग-अलग है। तो फ्रेंड्स, बेसिकली हमें अंतर क्या पड़ता है, जब हम इजेक्टर इंस्टॉल करते हैं तो इजेक्टर की जो कैपेसिटी होती है, means ejector basically vacuum create करता है, तो इजेक्टर वही वैक्यूम क्रिएट कर पाएगा जितना वहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। दोबारा समझिएगा फ्रेंड्स, इजेक्टर वही वैक्यूम क्रिएट करेगा जितना वहां पे मैक्सिमम एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। अब जिस जोन में आपका हाइट ज्यादा है वहां पे आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही कम होगा, तो इजेक्टर आपका कम वहां पे वैक्यूम क्रिएट करेगा। तो फ्रेंड्स, ये इसलिए जानना जरूरी है आपके लिए कि हर एक जोन पे, मीन्स अलग-अलग जगह पे जैसे जैसे आप जाएंगे, अर्थ से जो सी लेवल से आपका एलिवेशन होता है अर्थ का, वो वेरी करता रहता है। उसके हिसाब से आपका जो वहां पे मिलने वाला आपको एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो आपका वेरी होता रहता है। तो उसके हिसाब से हमारा इजेक्टर का परफॉर्मेंस भी चेंज होता रहेगा, मीन्स जो मैक्सिमम अचीवेबल वैक्यूम है उसकी वैल्यू हमारी चेंज होती रहती है। फ्रेंड्स, इस केस की बात करते हैं तो मेरे को एक, एक एग्जाम्पल दिया गया है जिसमें मेरे को प्रेशर कैलकुलेट करना है एक प्लांट में जिसका एलिवेशन है 260 मीटर।
above the sea level, means ये प्लांट मेरा सी लेवल से 260 मीटर के एलिवेशन पे है। सो फ्रेंड्स, मेरे को प्रेशर दे दिया गया है 1 एटीएम, जेड की वैल्यू मेरे को प्रॉब्लम स्टेटमेंट में दे दी गई है 264 मीटर, आर मेरे को पता है 8.31 न्यूटन पर न्यूटन मीटर पर मोल केल्विन, दैट्स इज अ कांस्टेंट। एम मेरे को दिया गया है एयर है, एयर का मॉलिक्यूलर वेट होता है जीरो पॉइंट आपका ट्वेंटी नाइन, इसीलिए एम की वैल्यू आई मेरी zero point zero two nine K G पर मोल, बिकॉज मेरे को यहाँ पे वैल्यू के जी पर मोल में रखनी है। टी टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड, जिसको मैंने कन्वर्ट करके केल्विन में कन्वर्ट कर दिया 303.2 केल्विन। फ्रेंड्स, अगर मैं इसको इस वैल्यू को इस फॉर्मूले में पुटअप करता हूँ, P Z is equal to P into exponential to the power of minus M G Z upon R T, तो फ्रेंड्स ये वैल्यू मेरे को कैलकुलेट होकर मिलती है 0.97 एटीएम। फ्रेंड्स, अगर इसको मैं फर्दर कन्वर्ट करता हूँ एम एम एच जी के टर्म्स में, तो ये वैल्यू आती है मेरी 737.7 M M H G. So friends, इससे मेरे को ये समझ में आता है कि एक प्लांट जो मेरा सी लेवल से 264 मीटर की हाइट पे है, वहाँ पे लगने वाला जो प्रेशर है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वो ओनली 737.7 एम एम एच जी होगा, ना कि 760 M M H G. So friends, याद रखिएगा कि जो सी लेवल से एलिवेशन है वो आपको हमेशा याद रखना है। अगर कहीं पे भी आप हैं तो आपको मैक्सिमम अचीवेबल वैक्यूम की वैल्यू आप वहीं से उठा पाएंगे। सो फ्रेंड्स, होप आपको इस एग्जाम्पल से पूरा क्लियर हो गया होगा। एक बार मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। फ्रेंड्स, हमेशा याद रखिएगा कि कभी भी हम सी लेवल से हम जितना ऊपर की तरफ मूव करते हैं उतना ही ज़्यादा मेरा एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज होता चला जाता है। इसके पीछे रीज़न वही है कि आपके ऊपर जो एयर के मॉलिक्यूल्स हैं वो डिक्रीज होते रहते हैं, तो ऑब्वियस है आपके ऊपर लगने वाला प्रेशर बेसिकली डिक्रीज होता चला जाता है। फ्रेंड्स, होप आपको आज का मेरा लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको किसी भी तरीके का डाउट रहता है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, कल के लेक्चर में बेसिकली हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ स्टीम्स के बारे में, स्टीम कितने टाइप्स की होती है और उसका कहाँ पे क्या यूज़ किया जाता है। So friends, till then good bye, have a nice day.